इस चैप्टर बहुत ही इजी चैप्टर है बट टिग्नोमेट्री चैप्टर इजी तब ही होगा जब आप इसके कंसेप्ट को बिलकुल क्लियरली अंडरस्टेंड करते हैं तो मैं आपको इस चैप्टर में बिलकुल क्लियर कट कंसेप्ट आपको बताऊंगा और होप करता हूँ कि आपके लिए यह हैल्प करेगा सबसे पहले तो इंट्रोड़क्शन टू टिग्नोमेट्री कि टिग्नोमेट्री आखिर होती क्या है क्योंकि आज से इस क्लास से पहले हमने कभी टिग्नोमेट्री के बारे में नहीं पढ़ा है प्रिवियस क्लास नाइन तेर्थ में टिग्नोमेट्री नहीं थी टैंथ के अंदर इंट्रोड्यूस हुई है तो इसका इंट्रोड़क्शन पढ़ेंगे इनकी वैल्यूस यानि कुछ स्पेसिफिक एंगल्स पर टिग्नोमेट्री के वैल्यूस की वैल्यूस जोके 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree and 90 degree जोके हमारे कोर्स में है and then टिग्नोमेट्री रेशियो ओफ कॉम्प्लिमेंट्री एंगल्स कॉम्प्लिमेंट्री एंगल्स यानि ऐसे एंगल जिनका सम 90 डिग्री होता है उनके टिग्नोमेट्रिक रेशियो उसके बारे में पढ़ेंगे and last में टिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज के टिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज क्या होती है so let us start chapter टिग्नोमेट्री